नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने चैनल पर आज हम बात करेंगे जीनस पेपर एंड बोर्ड्स लीम्टेड की जिसकी क्लोजिंग प्राइस रही है च्यासेट पैसे बरकर के तेईस रुपे उन्चालिस पैसे लगभग तीन परसेंट बरकर के पिछले दिनों को मुखाबले 52 विक हाई है 28 रुपे 44 पैसे जो 5 फरवरी को टच किया था और 52 विक लो है 12 रुपे 65 पैसे 28 मार्च 2023 इस कम्पनी के शेयर के भाव में धीरे धीरे बरते हुए अच्छी खासी तेजी देखी गई है पिछले कुछ सालों कम्पनी ने कल ही 14 फरवरी को अपना दिसंबर क्वार्टर के रिजल्ट आउस किया है उस पर हम चर्चा करेंगे तो बने रही है हमारे साथ वीडियो के आखिर तक अभी आप स्कीन पर देख रहे हैं स्टेंड एलोन रिजल्ट जिसमें 142 करोर 70 लाग जो रकम लिखी हुए वो लाक में है मैं आपको करोर में बता रहा हूँ 142 करोर 71 लाग के करीब में टोटल इंकम है जिसमें से अधर इंकम बहुत ही कम है आठ लाग के करीब में है सितंबर क्वाटर में 176 करोर 85 लाग की टोटल रिवेन्यू रही है और दिसम्बर 2022 के क्वाटर में 127 करोर 76 लाग की रिवेन्यू रही है अब हम expense की बात करेंगे expense है यहाँ पर 142 करोड 26 लाग जबकि पिछले quarter में था 174 करोड 22 लाग December 2022 में था 130 करोड 82 लाग Profit after tax है इसका मात 76 लाग December quarter में जबकि 2 करोड 55 लाग था September quarter में 3 करोड 4 लाग का घाटा था December 2022 के quarter में यह है इसका stand alone result अब हम बात करेंगे consolidated result की consolidated result में कुछ ज़्यादा रकम नहीं है 155 करोड 166 लाग की revenue है इस quarter में 155 करोड 84 लाग का खर्चा है Profit after tax है 9 लाग 26 जार इसमें deferred tax माइनस में है इस तरह से मुनाफे में तो नहीं है company लेकिन घाटे में थोड़ी सी कमी आ गई है ऐसे ही 194 करोड 48 लाग की total revenue है थी सितंबर quarter में 189 करोड 52 लाग की खर्चा था पिछले quarter में और profit after tax चार करोड 14 लाग था कुछ खास इसमें पिछले quarter में भी कुछ खास बरहोतरी नहीं थी कुछ खास profit नहीं था और इस बार तो घाता यह ज़्यादा नहीं है 9 लाग का घाता है कंपनी अभी ग्रोथ फेज में हैं 2022 के quarter में 141 करोड 76 लाग की टोटल इंकम थिरिवेन्यू थी 147 करोड 26 लाग का खर्चा था और कुल मिला करके profit after tax में घाता ही घाता था 4 करोड 93 लाग 95 यह है जीनस paper and board limited का लेखा जो खास दिसम्बर quarter 2023 का प्राइस में धीरे धीरे ही सही तेजी आ रही है अब रिजल्ट आने के बाद भी आज हमने देखा कि थोड़ी तेजी यह च्यासर पैसे की इस वीडियो में इतना ही अगली वीडियो में किसी और company उसके share के बारे में चर्चा करेंगे तब तक सिब जानकारी के लिए हमारे चैनल के दूसरे वीडियो देखते रहिए और investment अपने financial advisor के सलाह पर ही करें हम कोई tips नहीं देते धन्यवाद